अगर प्रदेश में भाशपा की सरकार दोबारा बनती है तो मैं बागली को जिला और नर्मदा काली सिंध लिंक पर योजना से बचे हुए गाउं को जरूर जुरवाऊंगा ये बात पूर्व मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चौहान ने बागली में कही देखिए इस खास र अगर प्रदेश में दो तीन सीटें और होती तो आज मैं ही मुख्यमंत्री होता शिवराज ने कहा कि कमलनाथ की सरकार ने किसानों का कोई कर्जमाफ नहीं किया है विकास के सारे काम ठप हैं साथ ही जन कल्यारकारी योजनाएं भी बन की जा चुकी है तो दस दिन के अंदर सबके कर्जमाफ कर देंगे और जिन के बताएं अवने ऐसे एक दो तीन चार पाथ चैसाथ आठ नो दस और दस तो वैसे डाली देता मामा को मांगने आता था अरे मैं तो बहाना दूनता तक कमो कमिला खाते में प्रिशा जब से कमलाथ बने डाला जा वहीं उन्होंने मीरिया से बात करते हुए कहा अगर मुझे मौका मिले तो बागली के लिए मैं दो काम जरूर करूँगा एक तो बागली को जिला बनाना और दूसरा नर्मदा काली सिंध लिंक पर योजना में छूटे हुए गाउं को जोना यह मेरा प्रमकु देश होगा क कांग्रेस की मान से क्ता महा नीच है निया सिचाई की कोई दूसरी गवस्ता नहीं है इसलिए काली सिंध दर्मदा फेस्टू में बागली के गाउं भी मौल रूस से संब्लिट किये यह संका मुझे जरूर है कि यह काम करेंगे कि नहीं करेंगे पूरा लेकिन हम पीछे पढ़ेंगे काम करवाएंगे नहीं तो यह भारती राजनीति में कभी नहीं हुआ इंग्रेस की मानसिकता नीच और महा नीच है उनकी मानसिकता जागी रही भावना जैसी है जब काल मनुझ पर च्छाता है पहले बिवेक मर जाता है इनका बिवेक मर गया इनकी बुद्धी मर गया बरहाल अब देखना होगा कि खनवा लोकसवा सीट पर नंद कुमार सिंग जोहान फिर से जीते हैं या फिर अरुन यादव कॉंग्रेस का ज़ंडा बुलंद करते हैं येरो रिपोर्ट, MP News, चापड़ा